Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, कई लोग मुझसे कई क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, क्वेरी पूछ रहे हैं इंस्टाग्राम के अंदर कि सोहेल भाई nifty, nifty bank, nifty 50 क्या क्रैश करने वाला है? मेरा आंसर है हाँ, क्रैश करने वाला है। ऐसा क्रैश नहीं करेगा, इमीडिएट क्रैश नहीं करेगा, एक से दो दिन का टाइम लेगा, जिधर माइनस हजार, माइनस दो हजार, दो दिन के या तीन दिन के फर्क के अंदर पूरा क्लोज करते हुए एक ऐसा फॉल देगा जिधर हम लोगों को मेजर से मेजर रिवर्सल ट्रेंड देखने को मिलेगा। ये मैं क्यों बता रहा हूँ, मैं आपको अभी एक एनालिसिस करके देता हूँ और Monday लाइव मार्केट में क्या होगा वो भी मैं थोड़ी देर में ही अपडेट करूंगा। दोस्तों एक बात याद रखो, 200 ईएम में कई बार काफी बार सपोर्ट दिया है, जिस वजह से हम लोगों ने अच्छा सा लॉन्ग पोजीशन भी बनाया, अच्छा सा शॉर्ट पोजीशन भी बनाया। अभी 200 ईएम है साइडवेज मार्केट में जाते हुए परफेक्ट क्रॉसिंग किया है, जिस वजह से हम लोगों को प्रेशर ऑन सेलिंग ज्यादा दिखेगा, प्रेशर ऑन बाइंग काफी कम दिखेगा, जिस वजह से हम लोगों को फोकस प्रेशर ऑन बाइंग पे नहीं, ज्यादा से ज्यादा सेलिंग पे करना चाहिए। तो अब सेलिंग पे कैसे फोकस करें वो भी मैं आपको बता दूंगा। आज तो 200 ईएम में ब्रेक कर दिया है, जिसका कंप्लीट इंडिकेशन है कि मार्केट धीरे-धीरे सेलिंग के तरफ पलट रहा है। 200 ईएमए का काम ही ये होता है कि पोजीशन थोड़ा लॉन्ग बताए पर ट्रेंड बताए कि कौन से ट्रेंड पे चल रहा है। अभी के लिए देखो आज का ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है एंड ये है, एंड मार्केट के अंदर ये वाला जो जोन है ये नो ट्रेडिंग जोन है, अच्छे से याद रख लो, नो ट्रेडिंग जोन है। जब तक मार्केट ये लेवल के अंदर ट्रेड होके लेवल ब्रेक नहीं करता 18564 का, जब तक आप लोगों को पोजीशन बाइंग कहीं से भी और किधर भी देखने को नहीं मिलेगा। अगर मार्केट को रिट्रेस करना है रिवर्स जाने के लिए सेलिंग में, वो यहाँ से ही होगा, वरना यहाँ से ही होगा। अगर मार्केट गैप अप भी ओपन हो रहा है दोस्तों, 10 और 10:30 बजे तक वेट करो कि मार्केट पोजीशन क्या बताएगा। जब तक मार्केट परफेक्ट पोजीशन नहीं बताएगा, जब तक आप बैंक nifty या nifty 50 में ट्रेड नहीं पकड़ना। अभी तक बैंक nifty में 200 ईएमए का सपोर्ट ब्रेक नहीं किया है, इसका इंडिकेशन ये है कि nifty 50 भी सपोर्ट ले सकता है। जैसे ही Monday लाइव मार्केट में बैंक nifty 200 ईएमए का पोजीशन क्लोज कर गया, ऑलरेडी nifty 50 ने कर दिया, अगर बैंक nifty भी कर देगा तो समझ जाना हम, हमें जो पोजीशन मिलने वाली है वो complete pressure on selling position मिलने वाली है। और ब्रेकआउट हमारा ये है एंड ब्रेकडाउन हमारा ये है। नो ट्रेडिंग जोन जो हमारा होने वाला है दोस्तों, नो ट्रेडिंग जोन हमारा ये है। जब तक लेवल इसमें ट्रेड हो रहे हैं आपको मार्केट में पैसा लगाना है ही नहीं, चाहे वो स्ट्रेट लाइन स्ट्रेट कैंडल बनाए या वो धीरे धीरे कैसा भी कैंडल बनाए, इस जोन के अंदर आपको ट्रेड करना है ही नहीं, because 200 EMA recently break हुआ है। जब तक फिर से 200 EMA का सपोर्ट नहीं पकड़ेगा हमें इंट्राडे नहीं मिलेगा। अगर Monday लाइव मार्केट में लेवल ब्रेक कर रहा है 18436 तो भी फॉल होगा। अगर मार्केट सपोर्ट नहीं ले रहा है 18510 का तो भी हम लोगों को फॉल नीचे ही देखने को मिलेगा। अगर हम लोग MACD देख रहे हैं या RSI देख रहे हैं तो काफी समय से ये ओवरबॉट नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि nifty 50 डिप्रिसिएशन में आने वाला है, जिसका हमें इंडिकेशन 200 EMA दे चुका है। बस Monday लाइव मार्केट में बाइंग से ज्यादा सेलिंग पे फोकस करिए, जो ट्रेड मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। एंड आप देख सकते हो पीई पे भी ट्रेड देता हूँ, सीई पे भी ट्रेड देता हूँ, प्रॉफिट बुकिंग भी देता हूँ, स्क्रीनशॉट भी प्रोवाइड करता हूँ एंड अपने पेड ग्रुप में भी अपडेट मैं कर दूंगा। दोस्तों Monday से nifty और बैंक nifty के ऊपर ट्रेडिंग चालू हो रही है अपने telegram channel पे। अगर आप अभी तक telegram channel पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों आप बस लाइक शेयर एंड वीडियो को, अ, लाइक करिए, शेयर करिए वीडियो को एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.